मालती की शादी के दस दिन बाद तक चंद्रन बीमार रहा और जैसे ही ठीक हुआ उसने मद्रास की टिकट कटाई और मद्रास पहुँच गया। प्लेटफॉर्म पर जमा भीड़ में चाचा का लड़का भी खड़ा था, जो शायद उसे लेने आया था। उसकी नज़रों में आए बिना ये प्लेटफॉर्म से निकल गया। बाहर जाते ही तांगे वाले को कहा कि किसी होटल में ले चलो, और होटल में चला गया। तांगे वाले को उसने बिना जिद बहस किए पैसे दे दिए। तांगे वाले को भी शायद पहली बार ऐसा लड़का मिला था जो बिना जिद बहस किए पैसे दे रहा था। उसको अफसोस हुआ कि एक रुपया क्यों, दो रुपये क्यों नहीं मांग लिए। वहाँ पर होटल में मेज पर बैठा आदमी रजिस्टर में कुछ लिख रहा था। इसने जाकर कहा, कमरा है? उस आदमी ने घंटी बजाई और एक नौकर आया, साहब को ऊपर वाला कमरा नंबर तीन दिखाओ, एडवांस लगेगा। कितना? इस शहर में लोग पैसे लेने के बाद परवाह नहीं करते थे कि तू कौन और मैं कौन। कितने दिन रहोगे? उस आदमी ने पूछा। तीन दिन। वैसे मैं आपको बता दूँ कि इसका अभी फिक्स नहीं है कि कितने दिन रहेगा ये होटल के। होटल वाले ने चार रुपए की डिमांड की और इसने बिना जिद बहस किए चार रुपए उसको दे दिए। चढ़कर ऊपर कमरा देखने गया तो कमरा बहुत छोटा सा था, जितना इसके गाँव में तो बहुत बड़े बाथरूम होता है उतना बड़ा तो कमरा था। एक कुर्सी लगी हुई थी, एक लोहे की चारपाई। ये उस पर बैठ गया, आँखें मलने लगा। थकान हो रही थी, बाहर जाकर खिड़की के बाहर देखने लगा कि कितना बिजी शहर है, किसी को एक पल का टाइम नहीं है। तभी अचानक एक आदमी काला सा लंबा सा जिसकी बड़ी बड़ी मूछें थी, इसके सामने आकर खड़ा हुआ और बोला, नहा लो भाई, नहाना नहीं है क्या पानी खत्म हो जाएगा? नहीं, मैं अभी थका हुआ हूँ। अरे पानी खत्म हो जाएगा, चलो और तुमको बाथरूम दिखाता हूँ। इतना कहकर वो आदमी उसको अपने साथ में ले गया। कैलाश नाम है मेरा। इसके बाद चंद्रन उसका दोस्त बन गया और नाश्ता करके दोनों बाहर चले गए। पूरा दिन दोनों साथ में घूमने लगे। शाम को खाना किया, खाना खाया। हर जगह पर उस कैलाश ने खुद से खर्चा किया। इस कैलाश ने दो शादियां की है और दोनों बीवियों से बहुत प्यार करता है। मद्रास तो बस घूमने आता है, मज़े करने आता है। जैसे ही पैसे ख़त्म हो जाते हैं वापस चला जाता है। कैलाश ने इससे पूछा, तुम्हें मेरी उम्र कितनी लगती है? इसने बोला, पता नहीं, फिर भी आप तीस साल के लगते हो। भाई इक्यावन साल का हूँ मैं, बाल काले भी नहीं करता और अगले बीस साल तक ऐसा ही रहूँगा। ज़िंदगी जीने में विश्वास रखता हूँ मैं। इंसान को अपनी ज़िंदगी के चालीस साल कमाने में और चालीस साल उड़ाने में बिताने चाहिए। वो चंद्रन को अपने साथ एक आलिशान होटल में दारू पिलाने लेके गया, एक्चुअली बियर। लेकिन चंद्रन ने बोला कि मैं अपनी माँ से वादा करके आया हूँ गांव से निकलते हुए कि दारू नहीं पीऊँगा। तो वो बोला, दारू किधर है, ये ये तो बियर है। बोला, अल्कोहल तो होता है ना। बोला, पी ले यार। अब कैलाश माँ की बात सुनकर थोड़ा सा सीरियस हो गया। वो तो आधी रात तक दारू पीता रहा, चंद्रन उसके सामने बैठा रहा, उसने नींबू पानी पिया, मिठाइयाँ खाई और चंद्रन ही उसे संभाल कर घर ले जाने लगा। सड़क पर यह कैलाश ड्रामेबाजी करने लगा, बकवास करने लगा। फिर दोनों ने टैक्सी पकड़ी, टैक्सी में बैठकर प्रोस्टिट्यूट के इलाके में पहुंच गए, यानी कि रेड लाइट एरिया। चंद्रन को वहां से मौका मिला, मौका देखकर वो तो भाग आया। वो डर गया था और एक फुटपाथ पर आकर बैठ गया।
ये पहला मौका था गाँव से आने के बाद जब उसको मालगुड़ी की याद आ रही थी कि क्या कोई ट्रेन है मालगुड़ी वापस जाने की। मुझे एक दिन भी सिटी में एक साल के बराबर लग रहा है। यहाँ पर किसी को किसी से कोई मतलब नहीं है। क्यों वो घर के आरामदायक बिस्तर को छोड़कर इस अजनबी शहर में सड़कों पर धक्के खा रहा है? क्या मालती भी मुझे याद करती होगी? क्या उसका पति सही आदमी होगा? फिर मालती की शादी के बारे में सोचकर एक बार फिर से इसने तय कर लिया कि अब कुछ भी हो जाए, मालगुड़ी वापस नहीं जाएगा। वहाँ की हर चीज़ उसको, वहाँ की रेत, वहाँ का पानी, वहाँ की मिट्टी, सब इसको मालती की याद दिलाती थी। मालगुड़ी अब इसके लिए नर्क था। कहता है कि ज़िंदगी का जुआ खेल कर आया हूँ, जीना या मरना इस शहर में है। अगर कुछ ना कुछ ना मिला तो आत्महत्या करनी पड़ेगी। वो अब खुद को संन्यासी मानने लगा था कि घर छोड़ दिया मैंने। अब सामान की भी क्या ज़रूरत है, होटल भी नहीं जाऊंगा। वो रात भर फुटपाथ पर ही दीवार के सहारे सटे हुए सो गया। वहीं फुटपाथ पर उसे नींद आ गई और दूसरे दिन झाड़ू लगाने वाले ने उसे उठाया। उठकर ये आंखें मलने लगा। नींद पूरी होते ही इसने तय किया कि मद्रास ये तुरंत छोड़ देगा, किसी दूसरी सिटी में या फिर गांव टाइप के इलाके में चला जाएगा। स्टेशन पर पहुंचकर इसने नक्शे में देखा, फिर देखा बेजवाड़ा, बेजवाड़ा की टिकट ली। एक छोटा सा गांव था, पता नहीं कौन सा गांव था, और ट्रेन में चढ़ गया। फिर पता नहीं क्या इसके विचार आया कि ये ट्रेन से कूद गया। फिर यहाँ वहाँ भटकने लगा। कालेश्वर मंदिर में गया, मंदिर में जाकर सारे भगवानों के सामने माथा झुकाने लगा और सड़क पर बैठे एक नाई के पास जाकर बोला, मेरे सारे बाल उतार दो। नाई हैरान, क्योंकि अब तक उसके पास विधवाएं आई हैं, दूसरे लोग आए, लेकिन ऐसे यंग, एक यंग लड़का नहीं आया। नाई ने पूछा, क्या सच में तुम्हें मुझसे बाल कटवाना है? उसने बोला हाँ, और मुझे एक और फेवर चाहिए तुमसे। नाई बोला क्या? मुझे कुछ गेरुआ कपड़ों की ज़रूरत है। नाई ने पूछा, लेकिन बाबू तुम इस उम्र में सन्यासी क्यों बन रहे हो? वो समझ चुका था। वो बोला, मेरा अब दिल भर चुका है, मुझसे ज़्यादा सवाल जवाब तो करो मत, दुनिया से दिल भर चुका है, दुनिया में मेरे सारे अपनों ने मेरा साथ छोड़ दिया। तब वो नाई उसे अपनी झोपड़ी में ले गया कि चलो मैं तुम्हारे लिए सब कुछ ले आऊँगा। टेढ़ी मेढ़ी सी गलियों में से, गंदी संदी गलियों में से वो एक घर में पहुंचा, एक छोटी सी कुटिया टाइप की, जिसमें एक मोटी तगड़ी औरत थी जो नाई की औरत थी। आधा दिन वो वहाँ पर रहा। दोपहर को तीन बजे नाई गेरुए कपड़े अपने साथ लेकर आया और खाने के लिए केले और नारियल वगैरह लेकर आया। चंद्रन को भूख लगी थी तो उसने वो फल खा लिए और गेरुआ कपड़े पहनकर सन्यासी बन गया। एक पोस्ट कार्ड मंगवाया, अपने फादर को लेटर लिखा, जिसमें उसने लिखा कि मैं ठीक हूँ, दोस्त के यहाँ पर रह रहा हूँ, चाचा चाची के यहाँ पर गया नहीं, मैं यहीं पर रह रहा हूँ और मैं नहीं बताऊँगा मैं कहाँ पर हूँ। आप बस मेरी चिंता मत करना और पुलिस को तो बिल्कुल भी मत बताना, मैं सही हूँ, खुश हूँ। और चंद्रन गांव-गांव पैदल घूमने लगा सन्यासी बनकर, बैलगाड़ियों से लिफ्ट मांग मांग कर। हर कोई उसे सन्यासी समझता था। भूख लगती तो खाना मांग कर खा लेता, नींद आती तो कहीं भी सो जाता, कभी खुले में, कभी कोई घर पर सुला देता उसको। धीरे धीरे उसके गालों की हड्डियाँ बाहर आने लगी। सड़कों की धूल उसके शरीर पर जमने लगी। हाथ पैर उसके अकड़ने लगे थे। गेहूँ का कलर काला हो गया था। होठों से मुस्कान तो जैसे गायब ही हो गई थी। शेव वो करता नहीं था, एक दो बार की थी। उसके बाद वो मेहनत भी नहीं होती थी। आठ एक महीने ऐसे घूमने के बाद में वो एक गाँव में पहुँचा। छोटा सा गाँव था, प्यास बहुत लगी थी। खेतों में एक नाला बह रहा था, उसी में से उसने पानी पीकर अपनी प्यास बुझाई। फिर एक बरगद के पेड़ के नीचे जाकर बैठ गया और उसकी जड़ के सहारे सो गया। जब आँख खुली तो देखा उस गाँव के गाँव वाले उसके चारों तरफ़ घेरा बनाकर खड़े थे। पूछा, महाराज जी, अब कहाँ से बता रहे हैं? चंद्रन थका हुआ था, उसे समझ नहीं आ रहा था कि क्या जवाब दें। उसने अपने होठों पर उंगली रखी, फिर उसके बाद ऊपर आसमान की तरफ़ उंगली की और दस उंगलियाँ उनको दिखा दी। वो क्या समझ बैठे? उन्होंने सोचा कि स्वामी जी दस सालों के लिए मौन व्रत पर हैं। स्वामी जी, आप कहाँ जाएँगे? तो चंद्रन ने हाथ घुमाकर बताया, बहुत दूर जाऊँगा। एक आदमी बोला कि आप जैसे स्वामी यहाँ पर पुण्यात्मा कम आते हैं। आप एक काम कीजिए, मेरे साथ मेरे घर पर चलिए। लेकिन वो वहीं पर रुका रहा। आप यहीं रुक जाओ। आप जैसे लोग इस गाँव में कम आते हैं। वो लोग इतनी जिद करने लगे कि इसे रुकना ही पड़ा। लोगों में खबर फैल गई कि कोई बहुत बड़े महात्मा आए हैं बरगद के पेड़ के पास में। गाँव के औरतें, बच्चे, मर्द, सब लोग बूढ़े, सब उस महात्मा को देखने आए बरगद के पेड़ के पास। और दूसरे दिन तो सैकड़ों में लोग आ गए। धीरे धीरे दर्शन करने की भीड़ बढ़ती रही। चंदन इनको देखकर घबरा गया। वो आँखें बंद किए बैठा रहा। आखिरकार उसने इशारा करके सबको बोल दिया कि घर जाओ सारे के सारे। जब इसकी आँख खोली तो इसने देखा कि गाँव वालों ने उसके खाने के लिए तरह तरह के आइटम रख दिए थे। दूध, केले, दही, जाने क्या क्या रख दिया था। इसे बहुत बुरा लगा कि ऐसे सीधे साधे लोगों के साथ धोखेबाजी करना ठीक नहीं है। आखिर जब से ये संन्यासी बना है, इसने फ्री का खाया है। जब भी किसी से माँगता, लोग इस पर दया खा के इसको दे देते थे। ऐसे तो नहीं चलेगी। वहाँ अपने माँ बाप को ये मरने के लिए छोड़ आया। और ये सब किसके लिए? कहाँ से शुरू हुआ ये सब? मालती के प्यार के लिए? आखिर इसको यहाँ पर एहसास हुआ कि मैं बेवकूफ़ हूँ। मेरे से बड़ा बेवकूफ़ कोई नहीं हो सकता। ऐसा सोचकर वो उठा और वापस अपने घर मालगुड़ी की तरफ़ चल दिया। इसके आगे की स्टोरी नेक्स्ट पार्ट में।